Hello and welcome all to my channel soil seed and gardening. आपके सबका स्वागत है। आज हम वीडियो में बात करने वाले हैं कि अप्रैल के महीने में हम कौन सी सब्जियां लगा सकते हैं, किन सब्जियों को हमें बीज से शुरुआत कर सकते हैं और किन सब्जियों की हमें पौध अब इस टाइम पे लगानी चाहिए। तो शुरू कर लेते हैं जल्दी से कि हम कौन-कौन सी सब्जियां अब उगा सकते हैं, किसकी पौध लगा सकते हैं और किसके बीज लगा सकते हैं।
सबसे पहले आता है लौकी। लौकी जिसे हम घिया बोलते हैं और इसके लिए हमें पॉट का साइज़ 18 बाई 18 रखना होता है, बेल की तरह होती है। नंबर दो पे आते हैं टमाटर। टमाटर आप पॉट में इजीली लगा सकते हैं। एक पौधे के लिए लगभग 12 बाई 12 का आप ग्रो बैग या पॉट ले लीजिए। टमाटर को लगाने के लिए बस आपको अब इसके बीज नहीं डालने हैं। अगर आपको पौध मिल जाते हैं तो आप पौध लगाइए। नंबर तीन पे आता है लाल भाजी, हरी भाजी या जिसे हम ग्रीन या रेड अमरंथस बोलते हैं। बहुत ही अच्छे से आसानी से गर्मियों में हो जाता है। नंबर चार पे आता है फ्रेंच बीन्स। ये बुश वैरायटी की होती हैं। छोटे से पौधे से ही आप बहुत ही अच्छी हार्वेस्टिंग ले सकते हैं। बस इसके लिए आपको थोड़े ज़्यादा पौधे लगाने होते हैं तो कंटिन्यूस वे में आपको हार्वेस्टिंग मिलती रहेगी। नेक्स्ट नंबर पे आता है स्नेक गॉर्ड, यानी कि ये एक बेल वाली ही सब्जी होती है। इसके लिए भी आपको पॉट साइज़ 18 बाई 18 का लेंगे तो बहुत अच्छा रहता है और बहुत ही अच्छी आपको फ्रूटिंग इसमें मिलती है। नेक्स्ट आपके आता है बैंगन। बैंगन के एक पौधे के लिए कम से कम 12 बाई 12 का आप पॉट दें तो बहुत ही अच्छी हार्वेस्टिंग होती है और बहुत ही इजी टू ग्रो वेजिटेबल है, ये आपको ज़रूर लगानी चाहिए। उसके बाद में आता है मालाबार स्पिनच। तो मालाबार स्पिनच जो है वो जिसको हम पोए साग बोलते हैं हिंदी में, ये बेल की तरह फैलता है और एक बार अगर आपने इसको गार्डन में लगा लिया तो बहुत ही यूज़फुल होता है और पालक की तरह ही ये फ़ायदेमंद होता है। इसके बड़े-बड़े पत्ते होते हैं और बहुत ही टेस्टी इसकी सब्ज़ी, पराठे वगैरह आप बना सकते हैं। नेक्स्ट आता है रिजगॉर्ड, यानी कि तोरई या तोरी जिसे हम बोलते हैं। इसके लिए भी पॉट साइज़ 18 बाई 18 की ज़रूरत होती है। बहुत ही पौष्टिक सब्जी है, बहुत ही इजी टू ग्रो सब्जियां हैं ये सारी। तो अगर आपके पास स्पेस है तो आपको ज़रूर लगानी चाहिए और बहुत ही अच्छी हार्वेस्टिंग मिलती है। बस ध्यान रखें कि कम से कम आपको दो पौधे एक बार में लगाएं ताकि इनके जो पॉलिनेशन में प्रॉब्लम ना रहे, नहीं तो पॉलिनेशन में थोड़ी दिक्कत आती है। और इसकी कई वैरायटी आती हैं, रिज गॉर्ड है, स्पॉन्ज गॉर्ड है। नेक्स्ट नंबर पे आता है कैप्सिकम यानी कि शिमला मिर्च। अब शिमला मिर्च भी बहुत सारी वैरायटीज़ में आती है। मैंने अभी तक येलो एंड ग्रीन वाली लगा रखी हैं, तो देखते हैं आगे भी हम मिलाएंगे। नंबर टेन पे आता है मिर्च। मिर्च को भी आप आसानी से ग्रो कर सकते हैं। और नंबर ग्यारह पे आता है ककड़ी, यानी कि लॉन्ग मेलन जिसे हम बोलते हैं। बहुत ही इजीली लग जाती है, आप आराम से आप इसको इस टाइम पे लगा सकते हैं। नंबर बारह पे आता है खीरा, और खीरा भी एक ऐसी सब्जी है जो बहुत ही आसानी से हो जाता है। नेक्स्ट है करेला, उसके बाद है भिंडी। भिंडी को भी आप गमलों में ट्राई करें, छोटे से पॉट में ही आराम से लग जाती है, बहुत ही अच्छी हार्वेस्टिंग देती है। बस ध्यान रखना है कि जब भी हम भिंडी लगाएं तो कम से कम सात से आठ पौधे लगाएं। उसके बाद में आता है लॉन्ग बीन्स यानी कि बरबटी, करेला और अगर मैं लीफी वेजिटेबल्स की बात करूँ तो धनिया जहाँ ठंड का मौसम थोड़ा रहता है वहाँ लग जाएगा, ज़्यादा गर्मी में नहीं लगेगा। उसके बाद पालक आप गर्मी में आराम से लगा सकते हैं और पुदीना तो आप आराम से लगा ही सकते हैं। और एक और सब्ज़ी है जो एग्जॉटिक वेजिटेबल्स में आती है, ज़ुकीनी, इसको भी आप लगा सकते हैं। इस बार मैंने पहली बार ये ट्राई की है तो देखते हैं इसका कैसा रिज़ल्ट मेरे गार्डन में रहता है। तो ये भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी, तो बने रहिएगा मेरे चैनल के साथ।
अगर आपको ये वीडियो कंटेंट अच्छा लगता है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को, जिसका नाम है soil seed and gardening. ऐसी ही अमेजिंग वीडियो आपके पास आती रहेंगी। और अगर किसी वीडियो पे आपको चाहिए किसी टॉपिक पे वीडियो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, मैं कोशिश करूँगी कि उस वीडियो को लाने की कोशिश करूँ। Thank you so much, happy gardening, bye bye.